दोस्तो नमस्कार, वेलकम टू PK Special Classes, PK Special Classes में आपका स्वागत है, दोस्तो आज हम बात करेंगे क्या कारण है, हम सफल नहीं हो पाते, तता इसका निवारण क्या है, दोस्तो यदि यह मेरी बाते आप ध्यान से सुनेंगे, तो मैं इसकी गारंटी लेता हूँ कि आप उस सफल होने में कोई नहीं रोक सकता, दोस्तो वैसे तो बहुत से कारण हो सकते हैं, मैं उनमें से केवल महतपूर पांच कारण बताऊंगा, जो आपके सफलता के रास्ते में रुकावट पैदा करती है, आप इस पांच कारण को देखिए, सबसे पहला कारण है आलस, दूसरा जो ग्रता की कमी, तीसरा कारण है सही रास्ते का चुनाव न करना, चो था कारण है स्मार्ट प्रकार से पढ़ाई न करना, और पांच मा द था लाश्ट है रिजल्ट से भैवीत होना, दोस्तो इसके बारे में आज हम बारी-बारी से बात करेंगे, पहला कारण मैंने बताय आलस, दोस्तो हम सपने तो बड़े-बड़े देखते हैं, और उन सपनों को पाना भी चाते हैं, पर पा नहीं पाते, आप जानते हैं क्यों, क्योंकि आपके अंदर आलस है, हम कुछ दिन तो बहुत मन लगा के पढ़ते हैं, पर कुछ ही दिन बाद हमें आलस घेर लेता है, तदा हम सोचने लगते हैं कि परिच्छा होने में अभी बहुत दिन है, कुछ आराम कर लेते हैं, यही हमारी सबसे बड़ी कमजोरी है, दोस्तो यहीं आपके अंदर ऐसा है, तो आप अभी आप आलस को निकाल के दूर फेक दीजिए, वरना यह सफल होने में नहीं देगी, तो यह सफल होने में बाधा बनेगी, दोस्तो दूसरा कारण है एकागरता की कमी, अर्थात हमारा मन तो पढ़ने में लगता है, लेकिन कुछ ही समय के लिए इसके बाद पढ़ाई तो होती है, पर कुछ समझ में नहीं आता, दोस्तो ऐसे बहुत से परिचारती हैं, जो 15-20 मिनट बहुत मन लगा कर पढ़ते हैं, इसके बाद मवाईल या टीवी देखने लगते हैं, दोस्तो इस प्रकार की आदत यदि आपके अंदर है, तो आप इसे तुरंत निकाल फेकिए, यदि आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप अपना मवाईल टीवी को सुचाब कर लें ताकि कोई भी disturbance ना हो, दोस्तो तीसरा जो कारण है सही रास्ते का चुनाव ना करना, दोस्तो तीसरा जो सबसे बड़ा कारण मैंने बताया, सही रास्ते का चुनाव ना कर पाना, बहुत से परचारती इसलिए सफल हो जाते हैं, कि वो अपना जो सही रास्ता हो चुनाव कर लेकिन बहुत से परिछारती इसलिए सफल हो जाते हैं क्योंकि वे गरत रास्ते पर चले जाते हैं गरत रास्ते का अर्थ है कि वे अपना सिलेवस सही समझ नहीं पाते सही ढंग से समझ नहीं पाते अर्थात यदि वो ससी के तयारी कर रहे हैं तो वो किसी और का सिलेवस पढ लगते हैं यदि आप ससी की तयारी कर रहे हैं तो आप ससी का सिलिवस पढ़े यदि आप बैंग की तयारी कर रहे हैं तो बैंग का सिलिवस पढ़े दोस्तो मैंने बहुत से परिछारती को देखा है कि यो एक साथ ससी और बैंग की तयारी दोनों एक साथ करते हैं जो की गलत ह दोस्टो यह एक प्रकार की खिचड़ी हो जाएगे जिसका प्रग्राम नकारात्मक हो सकता है दोस्टो मैं एक बार फिर से कहना चाहूंगा कि आप एक आप एक मंजिल को चुनो और उसे पाकर ही दमलो अर्थात आप एक ही मंजिल को चुनो और उसी का सिलेवस पढ़ो जैसे आप ससी का तयारी करना चाहते तो आप ससी का ही सिलेवस पढ़ो और किसी का भी सिलेवस नहीं देखो जो था जो कारण मैंने बताया थे दोस्तो इस स्मार्ट प्रकार से पढ़ाई नहीं कर पाना अर्थात इस स्मार्ट प्रकार से पढ़ाई ना करना दोस्तो अब जो एक्जाम में जो प्रस्तना आते हैं वो पुराने प्रकार से नहीं आते इस स्मार्ट तरीके से आते हैं दोस्तो मैंने बहुत से परचाती ऐसे भी देखे हैं जो पढ़ाई तो बहुत मन लगा करते हैं लेकिन सफलता प्राप्त नहीं कर पाते हैं क्या कारण हो सकता है कभी आपने सोचा है दोस्तो कारण यही है कि वो स्मार्ट तरीके से पढ़ाई नहीं कर पाते हैं यदि आपको स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करना है तो आपको प्रतेग दिन का नियूश पेपर पढ़ना होगा तथा समाईक पर ध्यान देना होगा तथा एक निश्चित नमयान उसार आपको सभी विसे पढ़ना होगा ऐसा नहीं है कि आप गड़ित को पढ़ रहे हैं और जी के का कोश्चन या जी के छोड़ रहे हैं ऐसा नहीं है आपको एक निश्चित समयान उसार सभी विसे को पढ़ना है दोस्तो मैंने लास्ट बताया जो लास्ट सबसे बड़ा बाधख है हमारे सफलता में ओ है रिजल्ट से भैवीत होना दोस्तो मैंने बहुत ऐसे प्रशारती देखे हैं जो रिजल्ट से भैवीत हो जाते हैं और अपनी पढ़ाई बीच में छोड़ देते हैं दोस्तो एदि आप एक बार दो बार तीन बार या अनेको बार असफल हो जाएं तब भी आप हार न मानिये आप ये भली भाती जानते हैं कि चाभी के गुच्छे की आखरी चाभी भी ताला खोल सकती है तो दोस्तो आप हार नहीं मानिये तो आप पूरे मन से पढ़ाई करेंगे तो इस सबर आपको जरूर सफलता देगा आखरी में दोस्तो मैं यही करूँगा कि आप मैंने जो पांच आपको बताए इस बाधक वाप ये आपके अंदर कोई भी बाधक है तो आप इसे तुर्ट निकाल कर फेक दीजे और मैं गारंटी लेता हूँ कि आपका आप एक दिन सफल जरूर होंगे दोस्तो आखरी मैं यही करूँगा कि आप मेरे सेनल सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि मैं पढ़ाई से रिलेटेड या इंस्पिरेशन से रिलेटेड इस वीडियो बनाऊंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा धन्यवाद